यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई ये कहाँ फंस गया भाई मैं? भाई ये क्या हो रहा है?
We cannot, we cannot replace him. We cannot.
Please कह दो कि ये झूठ है, ये ये सच नहीं हो सकता। मतलब ये जो पोस्ट्स आ रहे हैं, जो खबरें आ रही हैं, प्लीज़ कह दो कि ये एक मॉक ड्रिल है जहाँ पर हम रियल मैड्रिड फैंस को तैयार किया जा रहा है फ्यूचर के लिए। ये नहीं हो सकता भाई, प्लीज़। मतलब प्लीज़ कह दो कि ये झूठ है कि वो प्लेयर जिसने अभी आठ दस दिन पहले कहा था कि मैं Germany टीम में कमबैक करना चाहता हूँ, वो कह रहा है कि नहीं, ये कमबैक सिर्फ एक टूर्नामेंट के है, उसके बाद फिर मैं परमानेंट रिटायर हो रहा हूँ। ये ये क्या बात होती है यार? मतलब प्लीज़ कह दो कि ये झूठ है कि वो प्लेयर जिसने दस साल दिए हमें, दस साल कमिटमेंट के, कंसिस्टेंसी के, लॉयल्टी के, एलीटनेस के, चैंपियनशिप्स के, वो प्लेयर हमें इस सीजन छोड़ के चला जाएगा दस साल बाद। मतलब विश्वास ही नहीं हो रहा यार। हम तो मतलब सपने सजा के बैठे थे और तैयारी कर रहे थे मेंटली कि लुका मॉड्रिच शायद चला जाएगा तो उसकी फेयरवेल स्पीच में वो आंसुओं से रोएगा, उसके आंसुओं में लिपट के जो है हम भी रोएंगे। पर ये कैसा यूनिवर्स है यार। It's not that कि मैं खुश नहीं हूँ कि मॉड्रिच is renewing, but पूरे सीजन में हमने क्या पैटर्न देखा है? क्रूस स्टार्ट करता है, मॉड्रिच उसकी जगह लेता है। Kroos starts, Modric comes on as a sub. Why does Kroos start? There is a reason. We can not replace him. We seriously can not replace Toni Kroos. तुम देखो यार ये बंदा किस सर्कमस्टांस में हमारे क्लब में आया था। Xabi Alonso leaves the club, Toni Kroos enters the club, becomes a part of the club forever, and he never leaves. He never had a season off in Real Madrid in these ten seasons. और लोग इसकी बात नहीं करते। लोग जावीज और इनिएस्टाज और मतलब इन सब की बात करते हैं। मॉड्रिच ने बैलन डॉर जीत लिया, वाह वाह वाह। Toni Kroos always goes under highlighted, पर ये बंदा कितना इंपॉर्टेंट है वो इंसान शब्दों में बयां भी नहीं कर सकता। और जब ऐसे कोई प्लेयर रिटायर होता है तो हम जनरली क्या करते हैं कि उसके मोमेंट्स याद करते हैं, एक हाईलाइट रील बना करके संजो लेते हैं अपने मन में। जैसे कि मॉड्रिच का वो बैलन डॉर जीतना, क्रिस्टियानो रोनाल्डो की बाइसिकल किक, गैरेथ बेल का वो टच लाइन से डिफेंडर को राउंड करके मारा गया गोल, बेंजेमा की वो चैंपियंस लीग की रंगीन रातें। लेकिन आप Toni क्रूस को एक हाईलाइट रील में बांध करके रख ही नहीं सकते, कोई एक मोमेंट में उसे संजो कर रख ही नहीं सकते, क्योंकि ये पूरे दस साल Toni क्रूस को डिफाइन करते हैं। ये दस साल के दस साल Toni क्रूस की हाईलाइट रील है। As far as Real Madrid is concerned, obviously आप नेशनल टीम में ये कह सकते हो कि स्वीडन के अगेंस्ट जो उसकी फ्री किक थी वो एक बड़ा आइकॉनिक मोमेंट था, उसको लोग याद करेंगे Toni क्रूस को याद करते हुए। पर भाई I still can't believe it. ये, ये किस, मतलब ये हेस्टी डिसीजन नहीं है, बस मैं ये सोच रहा हूँ। और बड़ा अजीब सा लग रहा है यार कि अगले सीजन क्या होगा। भाई सुपर कप के लिए वापस आ जाइयो तू, <laughs> हमें लेवरकूजन को हराना है प्लीज़। भले गेम 5 5 6 6 7 7 जहाँ मर्जी खत्म हो भाई प्लीज़। खैर मैं, मैं जितना ओवर एक्टिंग कर लूँ, मैं जितनी कोशिश कर लूँ ये सब मोमेंट्स याद करने की, but the fact of the matter is कि हर प्लेयर के लिए वो मकाम, वो स्टेज आता है जहाँ पर वो एट पीस हो जाता है इस चीज़ से कि मैं अब और कम्पीट नहीं करना चाहता। Toni KROOS ने खुद कहा है कि जब मैं टॉप टॉप लेवल पे हूँ मैं तब रिटायर होना चाहता हूँ। देखो मैं कह रहा हूँ कि अगर खुदा न खास्ता Germany Euros नहीं जीतती तो वापस आ जाना, ठीक है। आपने Germany से जैसे वापसी की ना वैसे रियल मैड्रिड में भी कर लेना प्लीज़, देख लेना थोड़ा सा। और मौका सजा हुआ है भाई के लिए यार, he can still win 2 major trophies in his career. एक और चैंपियंस लीग, अपनी 6th champions league जीत सकता है Toni KROOS, और जीत सकता है Germany के साथ अपना पहला Euros. वो ऑलरेडी वर्ल्ड कप जीता हुआ है। There is nothing that this man hasn't won. बस उस Euros का कॉलम उसके सीवी में खाली है अभी। एक ऐसा सीवी है ये जिसके लिए प्लेयर्स ड्रीम करते हैं, जिसके जैसा प्लेयर अपना सीवी रखना चाहते हैं, जिसकी परछाई भी अगर प्लेयर्स बन जाए तो वो बड़े अच्छे प्लेयर माने जाते हैं। And that is TONI KROOS for me. मुझे नहीं पता आप लोग Toni KROOS को कैसे याद करोगे या याद करोगे भी या नहीं करोगे आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद, but TONI KROOS is a man that should be remembered forever. Forever, not just in the history of Real Madrid, not just in the history of German football, but in the history of football, for being one of the most consistent, one of the most elite midfielders and in general players football has ever seen. मैं चाहता तो ऑब्वियसली एक बहुत बड़ी लंबी रोती धोती सी करियर को हाईलाइट करने वाली वीडियो बना सकता था, but boss that, that this does not do justice, man. I thought let this high tide of emotions burst itself onto the screen in front of you. पसंद आया तो यार देख लेना क्या करना है। Cheers.